नमस्कार दोस्तों। दोस्तों aviator के जाल में ना चाहते हुए भी क्यों भोले भाले लोग फंस जाते हैं आपको पता है? तो दोस्तों क्रिकेटर्स और एक्टर्स की एडवर्टाइजमेंट की वजह से, और लोगों का यह कहना है कि अभी के टाइम में विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर इसका जम के प्रमोशन कर रहे हैं, यानी कि aviator ऐप का। तो दोस्तों मेरे aviator के जितने भी वीडियोस है उसके कमेंट सेक्शन में सभी लोगों ने यही लिखा था कि भाई सचिन सर का वीडियो देख के आया हूं अभी, ये आप देख सकते हैं Sachin Tendulkar advertising this app. मैंने सचिन सर को इसके एड में देखा, ये आप देख सकते हैं सचिन सर के चक्कर में जो है 300 चला गया। सभी ने यही लिखा कि सचिन सर, विराट कोहली और शाहरुख खान इसको प्रमोट कर रहे हैं। ओके, और आगे मैं आपको बता दूं कि भाई मेरा जो वीडियो है ये आप देख सकते हैं पांच महीने पहले का वीडियो है जिसपे 1.4 मिलियन व्यू है। ओके, पांच महीने पहले ही मैंने आपको बता दिया था उस वीडियो में, आप देख सकते हैं कि भाई ये जो वीडियोस है सचिन तेंदुलकर के या तो शाहरुख खान के या तो विराट कोहली के, ये डीप फेक एआई टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी से बनते हैं। ओके, यानी कि उन लोगों को पता भी नहीं होता है सचिन तेंदुलकर को कि मेरे नाम पे इस तरीके से वीडियो बन रहे हैं। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हैं सचिन तेंदुलकर ने दो वीक पहले अपने ट्विटर अकाउंट पे, मैंने तो पांच महीने पहले ही बोल दिया था, लेकिन सचिन तेंदुलकर ने दो वीक पहले अपने ट्विटर अकाउंट पे लिखा कि मेरा वीडियो जो है यहाँ पे गलत तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। ये आप देख सकते हैं ये वीडियो नकली है और आपको धोखा देने के लिए बनाया गया है। टेक्नोलॉजी का इस प्रकार का दुरुपयोग बिल्कुल गलत है। आप सबसे ये विनती है, ऐसे वीडियो या ऐप या विज्ञापन को आपको अगर नजर आए तो उसे तुरंत ही रिपोर्ट करें। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों को भी सावधान रहना चाहिए और इनके खिलाफ की गई शिकायत पर जल्द से जल्द एक्शन लेना चाहिए। उनकी भूमिका इस बारे में बहुत जरूरी है ताकि गलत सूचना और खबरों को रोका जा सके और डीप फेक का दुरुपयोग खत्म हो। ये आप देख सकते हैं सचिन तेंदुलकर जी ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट किया है, ट्विटर पर आप जाके पढ़ सकते हैं। यानी कि सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली के जो वीडियोस आप देखते हैं वो डीप फेक एआई टेक्नोलॉजी से बनते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फेक एड मैं आपको एक दिखाता हूं। ओके, आपको लगेगा ही नहीं कि ये फेक है, इसके बाद कोई भी धोखा खा जाएगा। ये एड जो है वो आप देखिए,
भले ही मैं बहुत अमीर हूँ, मुझे ऐसे गेम खेलने में कोई आपत्ति नहीं है जहाँ आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं, जैसे कि प्लेन aviator गेम। देखिए, मैंने बिना ये कुर्सी छोड़े इंटरव्यू में ही अस्सी हज़ार रुपये जीत लिए।
2000% जीत पक्की है। aviator एक प्रकार का गेम है जिसे हम निवेश योग्य ऐप कह सकते हैं या मैं निवेश योग्य गेम कह सकता हूं, जिसमें आप कम पैसे खर्च करके ज्यादा से ज्यादा कमाई कर सकते हैं।
तो देख लिया। तो दोस्तों किसी को भी ये देख के लगेगा कि सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली इसकी ऐड कर रहे हैं और इनके जो फैंस हैं वो बिना देखे इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और अपना पैसा हार जाएंगे। ओके, आगे मैं आपको बताऊं कि आपने जितने भी सेलिब्रिटी के एड्स देखे हैं वो बनते हैं डीप फेक एआई टेक्नोलॉजी से। तो डीप फेक एआई टेक्नोलॉजी होता क्या है? तो दोस्तों अगर मेरे पास किसी एक्टर या एक्ट्रेस का फोटो या वीडियो है और उनके वॉइस का सैंपल है, तो भाई एआई की मदद से रिजल्ट के तौर पे मैं उनके पास कुछ भी बुलवाना चाह मतलब बुलवा सकता हूं। तो ये जो स्कैमर्स है वो क्या करते हैं, वो जो है aviator का प्रमोशन करवा देते हैं एआई से। ओके, और लोगों को ये लगेगा कि भाई हमारा फेवरेट एक्टर या एक्ट्रेस या क्रिकेटर जो है इसको प्रमोट कर रहा है। ओके, आगे हम बात करेंगे कि सेलिब्रिटी के अलावा आपको इस तरीके के भी ऐड दिखेंगे जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि एक महीने में मैंने अपने माता पिता के लिए कार खरीदी, घर खरीदा, ये है वो है। तो ये एड्स क्या होती है? तो दोस्तों ये जो होता है, ये जो वीडियो होता है वो तो रियल होता है, जिसमें कोई बंदा घर खरीद रहा होता है या तो गाड़ी खरीद रहा होता है या तो अपने मम्मी पापा को गिफ्ट कर रहा होता है। तो वो जो वीडियोस है वो किसी ना किसी बेचारे यूट्यूबर्स के व्लॉग वीडियो होते हैं जिसमें वो अपना लाइफस्टाइल दिखा रहा होता है, उसका क्लिप कट करके जो है यहाँ पे ऊपर लिख देते हैं कि मैंने ये aviator से कमाया, और उस बेचारे को पता भी नहीं होगा कि मेरे वीडियो का दुरुपयोग हो रहा है इस तरीके से। ओके, आगे मैं आपको बताऊंगा कि भाई aviator सिग्नल बोट यानी कि हैक, हैक वाला भी आपको जो है एडवर्टाइजमेंट दिखेगा, जिसमें आपको ये दावा किया जाएगा कि भाई कितना उड़ेगा वो हम पहले ही टेलीग्राम पे बता देंगे। ओके, और यहाँ पे आपको जो है आपके पास पैसे मांगेंगे कि आपको अगर ग्रुप ज्वाइन करना है तो इतने पैसे दीजिए, हम आपको पहले ही बता देंगे कि ये प्लेन कितना उड़ेगा। ये आप देख सकते हैं, इस तरीके से ऐड आपको दिखेंगे। ओके, तो दोस्तों आपको जो है ऐसे स्कैम में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, ये भी फेक होता है। आगे मैं आपको बता दूं कि aviator गेम क्यों नहीं खेलना चाहिए। ये आप देख सकते हैं aviator गेम क्यों नहीं खेलना चाहिए। तो मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले तो ये ऑपरेटर गेम है। ऑपरेटर गेम से हमारा क्या मतलब है कि अगर ड्रीम इलेवन की बात करें या तो किसी फैंटेसी ऐप की बात करें जिसमें आपका स्किल लगता है, और गवर्नमेंट ने ड्रीम इलेवन को लीगल इसलिए किया है, ऐसा नहीं है कि ड्रीम इलेवन टैक्स पे करता है इसके लिए, लेकिन ड्रीम इलेवन में 100 क्रेडिट दी जाती है। अगर आप कोई टीम बनाते हो, हर प्लेयर की अलग-अलग क्रेडिट होती है, उसी क्रेडिट को यूज करके आपको टीम बनानी है और वाइस कैप्टन, कैप्टन, कैप्टन भी सिलेक्ट करना होता है जो कि अलग होता है। उसके लिए उसको बोला गया है स्किल गेम। बहुत बुद्धिजीवी लोग बोलते हैं कि ड्रीम इलेवन जो है वो भी मतलब बैन होना चाहिए, अगर वो भी सट्टा है तो, अगर aviator को आप बैन करवाना चाहते हो तो, तो ये रीजन है कि उसको स्किल गेम इसलिए बोला गया है। ओके, तो ये aviator ऑपरेटर गेम है, उसका मतलब क्या है? तो भाई ये आप देख सकते हैं, यहां से अगर प्लेन उड़ना स्टार्ट करता है वो कितना जाएगा किसी को नहीं पता है, लेकिन जब आप हाई अमाउंट लगाओगे ओके तब ये जो है नीचे ही क्रैश कर जाएगा या तो फ्ली अवे हो जाएगा। जब आप लो अमाउंट लगाओगे तो ये ऊपर जाएगा। ये सब ऑपरेटर के हाथ में होता है, जो aviator ऐप को चला रहा होता है उसके हाथ में ये होता है। ओके, आगे मैं आपको बताऊं कि भाई इनलीगल इन इंडिया, बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग यहाँ पे ये वीडियो देख के ये बोलेंगे कि भाई स्प्राइब कंपनी ये चला रही है, क्योंकि आप कोई भी एप्लीकेशन में चले जाओ, aviator को ओपन करोगे तो पावर्ड बाय स्प्राइब का एक लोगो पहले दिखेगा, उसके बाद aviator गेम ओपन होगा। तो बहुत सारे लोगों का कहना है कि भाई स्प्राइब कंपनी के पास लाइसेंस है इंडिया में aviator गेम को रन करने का। तो दोस्तों आप स्प्राइब की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके उनके लाइसेंस एंड सर्टिफिकेशन में जाके देखेंगे तो यहाँ पे इंडिया, भारत, हिंदुस्तान का नामो निशान ही नहीं है। आप देख सकते हैं जितनी भी कंट्री में रन करने के लिए उनके पास लाइसेंस है उसमें इंडिया का नामो निशान नहीं है। तो ये किस तरीके से लीगल हुआ जरा बताइएगा। सिर्फ आपको पैसा मिल रहा है, आप पैसे कमा रहे हैं, इसलिए कमेंट मत कर दीजिएगा कि हम तो पैसे कमा रहे हैं, ये लीगल है। ओके, आगे मैं आपको बताऊं यहाँ पे कि भाई लो विनिंग रेशियो, यहाँ पे मेरे जितने भी aviator के वीडियोस है उस पर सेम यही कमेंट्स आए थे कि हमने इतना लॉस किया, लॉस किया। 92% लोगों का लॉस हुआ है और 8% लोगों का जो है विनिंग का यहाँ पे आता है कमेंट। ओके, 92% लोगों ने कमेंट किया है हमने विन लॉस किया, और 8% लोगों ने बोला कि हमने विन किया, जिसमें से आधे तो प्रमोटर्स होंगे और आधे aviator ऐप को रन करवाने वाले या तो उसके डेवलपर होंगे। ओके, और नो प्रॉपर पेमेंट गेटवे, इसके लिए आपको ये aviator ऐप को यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि उनका पेमेंट गेटवे नहीं होता है। आप किसी भी एप्लीकेशन में चले जाओ, चलो मैं तो फैंटेसी की छोड़ के फ्लिपकार्ट का बोल देता हूँ। फ्लिपकार्ट को अगर आप पैसे मतलब कुछ खरीद रहे हो तो पेमेंट गेटवे एक आता है, या तो फोन पे खुलता है, गूगल पे खुलता है, और you are sending money to Flipkart, okay, sending money to Amazon, और यहाँ तक कि ड्रीम इलेवन पे भी करोगे तो you are recharging to Dream Eleven private limited. लेकिन यहाँ पे आपको जो है तरह तरह के यूपीआई और क्यूआर के कोड में जो है पैसे भिजवाए जाते हैं। उसके बाद बोलेंगे कि यूटीआर जो है बारह अंकों का यहाँ पे डालो, उसके बाद आपके वॉलेट पे पैसे ऐड होंगे। तो ये सब जो है वो टैक्स चोरी करने का एक तरीका है, क्योंकि ये सब गेम जो है MCA ministry of corporate affair में जो है रजिस्टर नहीं होते हैं, ये सब टैक्स चोरी करते हैं। इस वजह से ये जो है तरह तरह के यूपीआई में और इस तरीके से क्यूआर कोड में आपके पास पैसे जो है वो मंगवाते हैं ताकि आप उसमें रिचार्ज करो और आपके वॉलेट में पैसे जमा हो। ये एक टैक्स चोरी हो सकती है। तो आगे मैं आपको बताऊं कि भाई aviator से आपने कितना कमाया और कितना गवाया वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आप aviator को डाउनलोड करने जा ही रहे थे और मेरा वीडियो देख के रुक गए, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिएगा, ओके। और आपका दोस्त या तो आपका कोई रिलेटिव भी इस गेम को खेलता है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए। और सचिन के भरोसे अगर आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करने जा रहे थे या आपका कोई दोस्त आपको बता रहा है कि भाई सचिन तेंदुलकर इसको प्रमोट कर रहा है, उसके भी शेयर कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद, जय भारत।